चीन ने इंफ्रास्ट्रुक्चर की दुनिया में एक और की रतीमान अपने नाम कर लिया है वहाँ के इंजिनेरों ने दुनिया का सबसे उंच्छा पुल बनाने में सफलता हासिल कर ली है और उसे यातायात के लिए खोल भी दिया गया है मात्र तीन साल में बने इस पुल को बनाने में लगभग 10 अरब रुप्य की लागत आई है बेबांजियांग प्रिज नामक यह पुल चीन के दक्षन और पश्चमी पहाड़ी हिस्सुम युन्नान और गोई जोओ को आपस में जोड़ता है पांच सो पैसट मीटर उचे इस पुल की लंबाईं 1340 मीटर है जिस पर गाड़ियों के चलने के लिए चार लेन गनाई गई है इस पुल के बन जाने से युन्नान और गोई जोओ के बीच यात्रा का समय अब घटकर एक चाथाय रह गया है पहले जहां चार खंटे लगते थे वहीं अब यही आत्रा मात्रिक खंटे की रह गई है ह्चे नीज की रिपोर्ट